सब्सक्राइब कीजिए ध्येय आईएएस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा ध्येय आईएएस टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में मैं दो टॉपिक पर बात कर रहा हूं। पहला जो टॉपिक है, इसमें हम बात करेंगे पंजाब में धान के अति उत्पादन से उत्पन्न होने वाली चुनौतियों पर। समझेंगे कि पंजाब में धान का अधिक उत्पादन न सिर्फ पंजाब के लिए बल्कि पूरे भारत के लिए कैसे चुनौती उत्पन्न कर रहा है और यह जो चुनौती है एक समस्या के रूप में तब्दील हो सकती है यदि जल्द हमने इसका समाधान न निकाला। तो समझेंगे कि पंजाब में कृषि से जुड़ी हुई समस्याएं क्या हैं, पर्यावरण से जुड़ी समस्याएं क्या हैं, यहाँ पर भूजल संकट क्या है और कैसे यहाँ पर जो एक फसल की पद्धति विकसित हुई है उसने कई प्रकार की चुनौतियों को उत्पन्न किया है। वहीं जो दूसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे भारत और बांग्लादेश के बीच हुई वर्चुअल समिट पर। आइए इन्हीं दोनों खबरों को एक एक करके विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पंजाब में धान के उत्पादन। थोड़ा सा आप अपने मैप को देखिए जो आपके स्क्रीन पर दिखाया गया है। इसको अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इंडिया में जो वार्षिक वर्षा होती है वह जो वर्षा होती है कुछ क्षेत्रों में ज़्यादा होती है, जैसे कि यह वाला एरिया, दूसरा आपका यह एरिया। वहीं अगर यह जो क्षेत्र मैदानी क्षेत्र आप देखेंगे तो इस मैदानी क्षेत्र की एक विशेषता दिखाई देगी और वह यह है कि जैसे जैसे आप पूरब से पश्चिम की ओर बढ़ेंगे वर्षा की मात्रा घटती जाती है। वर्षा की मात्रा इसलिए हमें समझना जरूरी है क्योंकि हमारे यहाँ की जो कृषि है वह मानसून पर निर्भर है, वह वर्षा के द्वारा होने वाली सिंचाई पर निर्भर है। कुछ राज्यों में क्या किया गया है, ट्यूबवेल का ज़्यादा प्रयोग किया गया है, लेकिन ट्यूबवेल का प्रयोग करना किसी भी तरह से ठीक नहीं है क्योंकि इससे क्या होता है, जो ग्राउंड वाटर है उसका जो पूरा लेवल है वो नीचे जाता है, उसकी वजह से कई तरह की चुनौतियाँ। कुल मिलाकर हमें थोड़ा सा यहाँ पर मानसून के द्वारा और अन्य स्रोतों से जो होने वाला जल प्राप्त होता है उसको समझना। इसके अलावा जो हमारे यहाँ एक और वर्षा होती है वह होती है पश्चिमी विक्षोभ से। तो जो पश्चिमी विक्षोभ से वर्षा होती है वह देखेंगे तो आपको इस क्षेत्र में ज़्यादा दिखाई देगी। कुल मिलाकर अगर हम समझें तो हमें पता चलेगा कि यह जो क्षेत्र है इस क्षेत्र में जो वर्षा होती है बहुत ज़्यादा नहीं होती, लगभग 100 सेंटीमीटर के नियर अबाउट होती है। वहीं अगर यह जो क्षेत्र है यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर शुष्कता दिखाई देगी। अब यह जो शुष्कता है इसका असर न सिर्फ यहाँ पर है बल्कि इसका असर पंजाब पर भी आपको दिखाई देगा। तो हमने यहाँ पर यह समझा कि जो वार्षिक वर्षा है वह इन क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा नहीं होती। जब इन क्षेत्रों में वार्षिक वर्षा ज़्यादा नहीं होती, अगर फसल का उत्पादन ऐसा किया जाएगा जिसके लिए अति सिंचाई की आवश्यकता है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ की जो नदियाँ हैं, यहाँ के जो नहर हैं, उनका प्रयोग करेंगे और फिर क्या करेंगे, हम ग्राउंड वाटर का भी यूज करेंगे। ऐसा ही कुछ हो रहा है। आइए थोड़ा सा टेक्स्ट के माध्यम से हम पूरे टॉपिक को समझने का प्रयास करते हैं। आपको पता है विश्व में मक्का के बाद जिस फसल को सर्वाधिक बोया और उगाया जाता है वह फसल कौन सी है? धान। इसका जो संबंध है वह पूर्वी एशिया के क्षेत्र से है, या दूसरे संदर्भ में कहें तो यह एशिया से संबंधित है। लेकिन एशिया में भी अगर पश्चिमी एशिया देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पर जो कि धान या फिर चावल दोनों को हम एक सिमिलर ही मानते हुए चलेंगे। धान और चावल अलग नहीं है। धान जब तक खेत में है, जब उसको हम क्या करते हैं, उसके छिलके उतार देते हैं तो चावल के रूप में। तो कुल मिलाकर अगर पूरे विश्व में जो भी चावल का उत्पादन होता है उसका संकेंद्रण देखना हो तो हमें पता चलेगा 80% जो उत्पादन का संबंध है वह किससे है, एशिया से। एशिया में भी अगर देखें तो चीन, भारत और जो दक्षिण पूर्व एशिया के देश हैं, यहाँ पर आपको चावल का उत्पादन ज़्यादा दिखाई दे। न सिर्फ यहाँ पर उत्पादन होता है बल्कि इसका उपभोग भी होता है, और इसके ही कारण जो इस क्षेत्र की जो है कि सभ्यता है, संस्कृति है, उसको चावल के साथ जोड़ा जाता है। चा, चावल अर्थात धान विश्व के लगभग 100 देशों में इसका उत्पादन जरूर किया जाता है, लेकिन इसका जो संकेंद्रण दिखाई देगा वह दिखाई देगा एक खास प्रकार की जलवायु पेटी। जलवायु पेटी से तात्पर्य उस क्षेत्र से है जिसमें एक प्रकार की जलवायु पाई जाती है। जैसे कि इसके लिए अगर आप देखें तो जो मानसूनी जलवायु पेटी है उसका जो है कि संबंध आपको दिखाई देगा चावल की कृषि से। इसी के कारण अगर आपसे कोई पूछे कि चावल की कृषि का संबंध किस प्रकार की जलवायु पेटी से है तो उसको आप बोल सकते हैं कि उसका संबंध है मानसूनी जलवायु क्षेत्र से। चाहे इंडिया में ले लीजिए, आप चाइना में ले लीजिए या दक्षिण पूर्व एशिया में ले लीजिए। इसके अलावा अन्य क्षेत्रों में जहां जहां पर मानसूनी जलवायु पाई जाती है वहां पर भी चावल का उत्पादन होता है। और इस जलवायु पेटी, जो मानसूनी जलवायु पेटी है, इसको एक और नाम से हम बोल सकते हैं और वह है उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु पेटी। कुल मिलाकर अगर इस पेटी को हम समझें तो हमें पता चलेगा कि यह जो पेटी है इसमें टेम्परेचर लगभग यह 21 डिग्री से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस तक रहता है और यहाँ पर जो वर्षा होती है वो 75 से लेकर 200 सेंटीमीटर तक होती है। और यही क्षेत्र है, यही जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, इसी में क्या होता है, धान का उत्पादन होता है। इसके लिए एक चीज़ और चाहिए होती है, वह चाहिए होती है चिकनी दोमट मिट्टी। कुल मिलाकर अगर वर्षा कहीं पर ज़्यादा हो रही है, 75 सेंटीमीटर से लेकर 200 सेंटीमीटर तक, वहाँ का जो टेम्परेचर है वो भी अच्छा है, वहाँ पर चिकनी और दोमट मिट्टी है, तो वहाँ पर धान के उपजाने के लिए क्या है, अनुकूल कंडीशन क्रिएट हो जाती है।
आपको पता है कि जो धान है या फिर चावल है वह भारत की भी प्रमुख फसल है। और क्यों है? क्योंकि यहाँ पर भी क्या होता है, चावल का उत्पादन हम ज़्यादा करते हैं। और यहाँ पर उत्पादन हम क्यों कर पाते हैं? क्योंकि यहाँ पर क्या है, मानसूनी जलवायु है और ऊपर की जो लिखी विशेषताएं यहाँ पर आपको दिखाई देती हैं। और भारत में इसे प्रमुख रूप से खरीफ की फसल के रूप में हम जानते हैं। इसका उत्पादन अगर भारत में देखें तो आपको पंजाब, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, जो है कि झारखंड, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, तमिलनाडु आदि राज्यों में आपको देखने को मिलेगा। भारत में इसका उत्पादन भले ही जो है कि जैसे कि हमने इतने राज्यों में देखा, लेकिन इसका जो सर्वाधिक उत्पादन होता है वह उन क्षेत्रों में भी होता है जहां के पर इसके विकास के लिए अनुकूल दशाएं नहीं है। जैसे कि उदाहरण स्वरूप हम समझें कि पंजाब वाला क्षेत्र, हरियाणा वाला क्षेत्र या पश्चिमी उत्तर प्रदेश, यहाँ पर भी हम क्या कर रहे हैं, चावल का उत्पादन जरूर कर रहे हैं, लेकिन यहाँ की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, यहाँ पर जो वर्षा की मात्रा है वह चावल के अनुकूल नहीं है। इसका मतलब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, या तो हमने नहरों के जल का प्रयोग किया है, नदियों का जल का प्रयोग किया है, या फिर ग्राउंड वाटर का प्रयोग किया है। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि सबसे ज़्यादा जो हमारे लिए सुविधाजनक होता है और जो कि हम करते आए हैं वह है कि नहरों के जल का प्रयोग हमने सीमित किया है। हमने क्या किया, ट्यूबवेल के जल का प्रयोग ज़्यादा किया। ट्यूबवेल चूंकि क्या होता है कि एक निजी संपत्ति पर लगाई जा सकती है, जब चाहे आप उसको यूज कर सकते हैं, और इसी के कारण क्या होता है जो है कि ग्राउंड वाटर का लेवल कम होता है। तो क्या फिर हम ये समझें कि जो पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश है वहाँ पर जो चावल का उत्पादन होता है वह ठीक नहीं, ऐसा नहीं है। आपको ये भी समझना है कि यह वही राज्य हैं जिन्होंने आपको हरित क्रांति के माध्यम से खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड से समझते हैं कि आखिर ऐसा हुआ ही क्यों, और इस जो बैकग्राउंड में हम ये समझेंगे कि जो हमने एक जो है कि तात्कालिक समाधान के रूप में जो हरित क्रांति अपनाया था, उसी हरित क्रांति की वजह से कैसे निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहे हैं और कैसे हम उस निगेटिव इंपैक्ट को रोक नहीं पा रहे। आपको पता है 1960 का हमारा दशक था, इसमें क्या हो रहा था, बार बार अकाल की समस्या हो रही थी, सूखा पड़ रहा था, और जब यह सब चीज़ें होंगी तो हमारा जो उत्पादन होगा उस पर भी क्या होगा, निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा, और ऐसा ही हुआ। और इसी बीच क्या हुआ, एक और जो है कि त्रासदी आई और वह आया भारत चीन युद्ध के रूप में। उसके कुछ ही समय बाद पाकिस्तान ने भी क्या हुआ, हमला कर दिया और भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ। इन परिस्थितियों के कारण देश के सामने क्या हो रहा था, खाद्यान्न असुरक्षा की स्थिति उत्पन्न हो रही थी। ऐसे में जो हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व था उसने कहा कि अब हमें क्या करना है, कृषि में उत्पादन को बढ़ाना है, और उसके लिए क्या किया गया, हरित क्रांति का नारा दिया गया, एक विकल्प अपनाया गया। सरकार ने क्या किया कि विदेशों से अधिक उत्पादन के लिए जो हाइब्रिड प्रजाति थी पौधों की, एग्रीकल्चर की, उसको आयात किया। हालांकि बाद में इसका उत्पादन हम खुद करने लगे, लेकिन जो पहले हाइब्रिड प्रजाति के जो बीज हम लेकर आए वह बाहर से लेकर आए।
यह जो बीज थे इनकी जो उत्पादन क्षमता थी यह ज़्यादा थी, इसी के कारण इसको हाई यील्डिंग वेराइटीज़ के नाम से जाना जाता है। तो जो हाई यील्डिंग वेराइटीज़ का मतलब क्या है कि ऐसी हाइब्रिड प्रजातियों के बीज, चाहे वह चावल का हो गेहूं का हो, जिनमें उत्पादन की क्षमता क्या हो ज़्यादा। सबसे पहले इन्हें 1960 से लेकर 1963 के बीच सात राज्यों के सात जिलों में इसको प्रारंभ किया गया और इसे नाम दिया गया गहन जिला कृषि कार्यक्रम। अब ध्यान दीजिएगा इस शब्द गहन जिला कृषि कार्यक्रम का मतलब है कि किसी जिले में हमें क्या करना है, गहन कृषि करना है, अधिक से अधिक उत्पादन करना है। और इसका मतलब क्या है कि जो हमने फसल चक्र था उसको ब्रेक कर दिया। लेकिन उस समय की हमारी राष्ट्रीय आवश्यकताएं क्या थी, हमें खाद्य सुरक्षा को अपनाना था। खैर हमने इसको किया ही और इसके जो परिणाम आए काफ़ी सकारात्मक रहे। इसके वजह से 1966, 1967 से हमने क्या किया, हरित क्रांति को अन्य क्षेत्रों में औपचारिक रूप से प्रारंभ कर दिया। अब जो हरित क्रांति हमने अपनाया, इसमें हमने क्या किया, जो हाई यील्ड वेराइटीज के जो बीज हमने प्रयोग किए, इनके लिए क्या करना था, हमें अधिक सिंचाई की आवश्यकता थी और अधिक सिंचाई अगर नहीं मिलती तो इनकी जो उत्पादकता है वह क्या हो जाती, कम हो जाती। इसके साथ साथ यह जो न सिर्फ इनके लिए अति सिंचाई की अधिक जल की आवश्यकता थी, बल्कि इनको कीटनाशकों की भी जरूरत थी, इनको उर्वरकों की भी जरूरत थी और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से प्रोसेस करने के लिए, हर चीज़ को जो है कि सुचारू रूप बनाने के लिए तकनीक की भी आवश्यकता थी। इसी कारण जो हरित क्रांति जो सफल हो पाई, आप देखेंगे यह कुछ ही क्षेत्रों में सफल हो पाई और जिन क्षेत्रों में सफल हुई उसमें एक नाम आपको पंजाब का भी दिखाई देगा। सबसे ज़्यादा जो पंज-, जो है कि इसका विकास हुआ, हरित क्रांति सफल हुई पंजाब में। इसके पीछे का कारण ये भी था कि यहाँ का जो जोत का आकार था, जो खेतों का आकार था, वह क्या था, बड़ा था। साथ ही साथ यहाँ पर जो है कि वित्त की उपलब्धता थी और यहाँ के जो किसान थे वह नवाचार अर्थात इनोवेशन को भी अपनाने के लिए उत्सुक थे और तैयार भी थे। साथ ही साथ यहाँ पर जो यह पंजाब का क्षेत्र है, यहाँ से एक्सपोर्ट होने की सुविधा या फिर दिल्ली जैसे बड़े मार्केट की उपलब्धता थी, जहाँ पर इनका उत्पादन अच्छे से बिक सकता था। और इसमें सहयोग दिया यहाँ की राज्य सरकारों ने। राज्य सरकारों ने भी क्या किया कि यहाँ पर जो उत्पादन हो सकता था उसको बढ़ावा दिया और उसमें कई प्रकार की सब्सिडी देना प्रारंभ किया। इन सभी आधारों पर अगर देखें तो पंजाब क्या था, फिट बैठा, क्योंकि सभी चीजें थी और यहाँ पर जो लैंड का आकार था वो भी बड़ा था, साथ ही साथ यहाँ पर जो पूरा जो यहाँ के किसान थे उनके पास वित्त था, उनके पास तकनीकी था, हार्वेस्टर से लेकर ट्रैक्टर था और सभी चीजें थी। यहाँ की राज्य सरकार ने भी कहा कि हम आपको कई प्रकार की सब्सिडी देंगे। अब इनसे क्या हुआ कि यहाँ पर जो पंच नदियाँ थीं इनके जल का क्या किया गया, उपयोग किया। पंच नदियाँ आप जानते हैं पंजाब को हम पंजाब क्यों कहते हैं, क्योंकि पाँच नदियाँ हैं, इनके जल का प्रयोग किया गया। बिजली पर सब्सिडी दी गई, अर्थात अगर आपको सिंचाई के लिए बिजली चाहिए तो सब्सिडी मिल जाएगी। उर्वरक पर भी सब्सिडी दी गई और यहाँ पर जो किसान जो है मशीनों को खरीद रहे थे उस पर भी सरकार ने कई प्रकार की सब्सिडी।
अब इसके वजह से क्या हुआ, पंजाब में हरित क्रांति क्या हुआ, सफल हुआ, संपन्न हुआ और सबसे अधिक फायदा भी इसको मिला। और इसी फायदे की वजह से क्या हुआ, यहाँ पर उत्पादन बढ़ा और उस उत्पादन ने देश की खाद्य सुरक्षा में काफी महत्वपूर्ण योगदान दिया। सरकार ने जो है कि एमएसपी की भी घोषणा की और एमएसपी में भी क्या किया, जो है हमारे गेहूँ और चावल को जो है कि इसमें रखा और इसके वजह से किसानों को ये भी सुनिश्चित हो गया कि कितना भी उत्पादन कर लें, क्या होगा, सभी सरकार खरीद लेगी। और आपको जानकर आश्चर्य होगा, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया या एफसीआई जो एमएसपी पर क्या करता है, खरीदे गए अनाज को लेता है, तो यह जो एमएसपी पर जो अनाज खरीदे जाते हैं उनका सर्वाधिक फायदा क्या होता है, पंजाब के किसानों को मिला। यहाँ पर जो किसान थे, बड़े-बड़े किसान थे, तो एफसीआई ने भी खरीदने के लिए क्या किया, कहा कि ठीक है हम एक ही जगह से उठा लेते हैं और इसी के कारण सबसे ज़्यादा खरीद भी यहीं से होती। कुल मिलाकर पंजाब ने क्या किया, एक इनोवेशन अपनाया और उस इनोवेशन से उत्पादन बढ़ाया और उत्पादन जब बढ़ा तो इनकी जो है आय बढ़ी और आय बढ़ने की वजह से इन्होंने उत्पादन को और बढ़ाने लगे। उत्पादन बढ़ाने के लिए कर क्या रहे थे कि सिंचाई कर रहे थे, उर्वरकों का प्रयोग कर रहे थे, कीटनाशकों का प्रयोग कर रहे थे, इनको फायदा मिल रहा था, घाटा नहीं हो रहा था। घाटा इस वजह से नहीं हो रहा था कि जो भी ये उत्पादन करते थे एमएसपी पर क्या होता था, सरकार खरीद लेती थी। अब जैसे पंजाब की विशेषताएँ थीं, वैसे ही कुछ विशेषताएँ हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में थी, इसलिए यहाँ के भी किसानों को हरित क्रांति का कुछ इसी प्रकार का लाभ मिला। तो हुआ क्या कि पंजाब ने इन चीज़ों का अर्थात जो है कि गेहूँ और चावल के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए क्या किया, मोटे अनाज दलहन तिलहन को अलविदा कह दिया और गेहूँ चावल को अपना लिया। चावल के लिए उत्पादन के लिए अति जो है कि सिंचाई की आवश्यकता थी और पंजाब ने पहले अपने नदियों के जल का प्रयोग किया और फिर क्या किया, भूमिगत जल का अति प्रयोग प्रारंभ किया और इसकी वजह से क्या हुआ, यहाँ पर भूजल का स्तर गिरने लगा। अब ये समस्या जो उत्पन्न हुई ये कोई नई समस्या नहीं है। वर्ष 1979 में यहाँ पर सूखे का पहला संकट उत्पन्न हुआ, जब मध्य पंजाब के इलाके में जो है कि क्या हुआ, भूजल तेजी से गिरने लगा। 1979 की बात है, आज की बात नहीं है। हालाँकि ये जो संकट उत्पन्न हुआ तो लोगों ने इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, हाय तौबा मचा और कहा गया कि बारिश नहीं हो रही इसके वजह से हुआ। लेकिन यहाँ पर एक और संकट उत्पन्न हुआ 1988 में, और 1988 में क्या हुआ, यह यहाँ पर बाढ़ आई। बाढ़ की वजह से कई प्रकार की जो है कि त्रासदियां उत्पन्न हुई, लेकिन जो ये गिरता हुआ भूजल स्तर है यह संभल गया और बाढ़ के पानी से यहाँ का जो ग्राउंड वाटर है वह रिचार्ज हुआ और थोड़े दिन के लिए समस्या जो है कि इसका समाधान हो गया।
लेकिन अब समाधान चूंकि बाढ़ के पानी के द्वारा हुआ था तो ये कितने दिन तक रहता, धीरे धीरे क्या हुआ, फिर से जो है कि भूजल स्तर गिरने लगा। अब भूमिगत जो जल स्तर था ये तो गिर ही रहा था, इसके साथ एक और चुनौती जो है कि पंजाब के किसानों को उत्पन्न हो रही थी, वह थी कि यह जब इन्होंने क्या किया, उन जो है कि हरित क्रांति के प्रारंभ से इन्होंने क्या किया, अति उत्पादन करने के लिए या ज़्यादा उत्पादन करने के लिए क्या किया, इन्होंने जो है कि उर्वरकों और रासायनिकों, रसायनों और कीटनाशकों का प्रयोग क्या किया, ज़्यादा किया। अब आप खुद समझिए, एक एक खेत है, इसकी एक जो है कि क्षमता है, आप इस क्षमता से ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं कर सकते। हाँ, ये ज़रूर है कि इस खेत में अगर क्या करें, आप जो है कि फर्टिलाइज़र को डालें, यहाँ पर जो है कि पेस्टिसाइड्स को डालें, तो उसके वजह से इसका आप जो है कि क्या कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट एक बार प्रोडक्शन प्राप्त कर। लेकिन इसकी जो क्षमता है धीरे धीरे गिरती जाएगी। इसलिए गिरती जाएगी क्योंकि ये जो मिट्टी है, इस मिट्टी की अपनी कुछ विशेषताएं हैं, और विशेषताएं यह हैं कि इसमें जो भी जीव रहते हैं, जैसे आपने सुना होगा अपघटक जीव रहते हैं, छोटे मोटे जो केंचुए होते हैं, दीमक होते हैं, वो जीव रहते हैं। तो क्या करते हैं कि जब एक फसल को काट कर खेत को छोड़ दिया जाता है तो उस बीच मिट्टी अपने आप को फिर से क्या करती है, उत्पादक बनाती है। जो भी अवशेष बचे होते हैं वो सड़ते हैं, गलते हैं, और उसमें जो तत्व है मिट्टी में मिल जाते हैं। लेकिन पंजाब में क्या किया जा रहा था, पंजाब में यह किया जा रहा था कि अति उत्पादन किया जा रहा था और बैक टू बैक फसल का उत्पादन किया जा रहा था, और इसमें भी उर्वरकों और कीटनाशकों और कई प्रकार के रसायनों का प्रयोग हो रहा था। इसके वजह से क्या हो रहा था, यहाँ की उत्पादकता भी कम होने लगी। अर्थात पहली जो समस्या थी वह 1970 के जो है डिकेड के लास्ट में उत्पन्न होने लगी, वह थी ग्राउंड वाटर की। दूसरी ये है कि यहाँ की जो सॉइल्स थी उसकी प्रोडक्ट जो प्रोडक्टिविटी है वह कम होने लगी। तो अब यहाँ के किसान क्या करता, उसने कहा कि नहीं, हम उत्पादकता को कम नहीं होने देंगे, और इसके लिए इन्होंने कहा कि हम और रसायनों का प्रयोग करें। और इस तरह से इन्होंने क्या किया, अति सिंचाई, अति उर्वरकों के फिर प्रयोग को और बढ़ावा दिया, जिसकी वजह से उत्पादन थोड़ा सा स्थिर रहा, क्योंकि किसान अपने जो है कि किसी भी तरह से आर्थिक हितों में कटौती नहीं चाहता था। यहाँ नाइनटीन नाइन्टी थ्री, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरानवे में चावल की एक किस्म जो इसका नाम है गोविंदा, इसको प्रारंभ किया गया। और इसका जो दूसरा नाम है वह है जो है कि इसका जो आम भाषा वह है साठी चावल। इसको इसलिए इस नाम से जाना जाता है क्योंकि यह जो चावल की वैरायटी है इसका जो उत्पादन है साठ दिनों में हो जाता था। किसानों को जैसे ही यह जो फसल है इसके विषय में जानकारी हुई, उत्पादन इन्होंने किया, इनको अच्छा लगा। इनको लगा कि हम ऐसा भी कर सकते हैं कि अप्रैल से लेकर अक्टूबर के माह तक हम क्या कर सकते हैं, दो फसलों को उपजा सकते हैं, चावल की ही दो फसलों को, और इन्होंने ऐसा किया भी। इससे क्या हुआ कि यह जो चावल का समय था यह कम हो गया और इन्होंने क्या किया, इस फसल का उत्पादन। तो जिस मिट्टी पर, जिस भूमि पर पहले एक ही बार एक चावल का उत्पादन होता था, वहीं जो साठी चावल था जो 60 दिन में लगभग तैयार हो सकता था, इसने क्या किया, उस पर और दबाव बढ़ा दिया, अधिक उत्पादन करने के लिए अधिक सिंचाई और अधिक जल्दी जल्दी क्या हुआ, फसलों का उत्पादन प्रारंभ। इससे क्या हुआ, प्रोडक्टिविटी कम होने लगी। अब किसानों ने चावल का उत्पादन जो है कि जैसे कि हमने अप्रैल से अक्टूबर में बताया, तो इन्होंने क्या किया कि जो है कि अधिक उत्पादन करने के लिए अपनी उ-, उ-, उत्पादन किया भी और आय भी सुनिश्चित हो गई, लेकिन पानी का संकट क्या हुआ, और बढ़ गया। और जब संकट और बढ़ेगा तो समस्याएं क्या होंगी, होंगी। यहाँ पर 1980 के दशक में भूजल स्तर जो है 18 सेंटीमीटर प-, प्रति वर्ष की दर से गिरता था। वहीं वर्ष 2005 में यही जो है कि भूजल स्तर क्या हुआ, 88 सेंटीमीटर सालाना की दर से नीचे गिरने लगा। और इसमें क्या था, एक प्रमुख योगदान था जो साठी चावल है उसका। और साथ ही साथ यहाँ के जो किसान हैं जो अपने लाभ को किसी भी तरह से कम नहीं होना देना चाहते थे अधिक रसायनों के प्रयोग से। अब हुआ क्या, जब एक ही मिट्टी है वह वर्षा वहां पे कम हो रही है, ग्राउंड वाटर रिचार्ज नहीं हो रहा है और आप भूमिगत जल के ब-, अ, जो है उपयोग को बढ़ावा दे रहे हैं, तो ऐसा होना ही था। और इसके वजह से जो है कि पंजाब के सामने चुनौती हुई और पंजाब ने पंजाब र-, जो है कि राज्य किसान आयोग का गठन किया और किसानों को जागरूक करने के लिए उन्होंने एक नारा दिया और यह जो नारा था पानी बचाओ पंजाब बचाओ अभियान के माध्यम से इन्होंने किया। हालांकि इसका जो परिणाम है वो बहुत ज़्यादा सकारात्मक नहीं निकल पाया। और इसके पीछे का जो डेटा है वो इसको इस रूप में समझिए कि सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड के अनुसार पंजाब के लगभग 80% जल का क्या हो रहा है, अतिदोहन हो रहा है। और मध्य प्रांत में, अर्थात जो मध्य प्रांत पंजाब का जो मध्य वाला एरिया है, यहाँ पर जो ग्राउंड वाटर है वह प्रत्येक साल 0.74 मीटर से लेकर 1 मीटर साल की दर से नीचे जा रहा। सोचिए कितनी बड़ी, अर्थात अगर हम इसको कुछ इस रूप में समझें तो यह क्या है, आपका जो है कि ज़मीन है, इसमें पहले आप क्या करते थे, यहाँ से पानी निकाल लेते थे, लेकिन धीरे धीरे ये जो लेयर है क्या है, नीचे जा रही है और दर कितनी है, 1 मीटर। पंजाब में उपलब्ध जो जल का जो 90% उपयोग होता है वह किस में होता है, एग्रीकल्चर में होता है। 10% ही घरेलू कार्यों अन्य कार्यों में होता है। समझ लीजिए कि यहाँ पर अगर जल संकट उत्पन्न हो रहा है तो किसका योगदान ज़्यादा, कृषि का। और इस कृषि में भी किसका, उस फसल का जो कि यहाँ के क्लाइमेट के हिसाब से बहुत ठीक नहीं है, जिसका नाम है चावल।
यहाँ प्रत्येक साल जो जल की मांग होती है वह 60 बिलियन क्यूबिक मीटर प्रति साल होती है, जबकि उपलब्धता कितनी है, ओनली 46 बीसीएम अर्थात बिलियन क्यूबिक मीटर की। सोच लीजिए कितना अंतर है, अर्थात मांग और जो कि वहाँ पर जो आपूर्ति है उसमें कितना अंतर है। और यह मांग दिन प्रतिदिन और बढ़ेगी क्योंकि किसान क्या करेगा, और उत्पादन करने का प्रयास करेगा। पंजाब के सामने एक, एक तो चुनौती थी ग्राउंड वाटर की, हमने देखा उसकी उत्पादकता को कम होना। दूसरा एक और चुनौती उत्पन्न हुई जलवायु परिवर्तन की। अब जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या हो रहा है, तापमान लगभग हर क्षेत्र का बढ़ रहा है। स्वाभाविक है इस क्षेत्र का भी जो तापमान है वो भी बढ़ा, और तापमान बढ़ने की वजह से क्या हुआ, जो गेहूं का उत्पादन वो प्रभावित हुआ। प्रश्न आएगा गेहूं और चावल का क्या संबंध हुआ? क्या है कि मैंने आपको क्या बताया कि गेहूं और चावल का यहाँ उत्पादन हो रहा था। अब समझिए जब एक फसल का उत्पादन कम होगा तो किसान क्या होगा, दूसरे फसल पर शिफ्ट होगा। और हुआ भी यहीं पर, यहाँ का जो टेम्परेचर है वह क्या हुआ है, बढ़ गया है। टेम्परेचर लगभग 0.5 डिग्री सेल्सियस से लेकर 1 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ चुका है। कब से? 1970 से लेकर मात्र 2010 तक। अभी तक का टेम्परेचर और बढ़ गया होगा। और जब टेम्परेचर बढ़ा तो क्या हुआ, गेहूं का उत्पादन कम हुआ। और यह वैज्ञानिक तथ्य है कि अगर 0.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर भी बढ़ता है तो गेहूं के उत्पादन में 10% क्या आएगी, गिरावट आएगी। अब जब गेहूं के उत्पादन में गिरावट आएगी तो किसानों की निर्भरता क्या हो गई, चावल पर बढ़ गई। और जब चावल पर इनकी निर्भरता बढ़ गई तो क्या करेंगे, चावल का उत्पादन अधिक करेंगे। आपको यह भी पता है कि जो बासमती चावल है पंजाब का, ये क्या है, जीआई टैग मिला हुआ है। इसकी जो वैश्विक मांग है वह ज़्यादा है और इसके कारण यहाँ पर अधिक से अधिक किसान क्या करेंगे, इस चावल को क्या करना, उसको उत्पादित करना है और हमें एक्सपोर्ट करना। एक्सपोर्ट करने से भी हम तथ्यों पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि कितने हम जो कि जो चावल का निर्यात करते हैं उससे कैसे हम पानी का भी निर्यात करते रहें। एक अनुमान के अनुसार पंजाब में एक किलो धान उपजाने के लिए 17 लीटर पानी का उपयोग किया जाता है, जो सबसे मिनिमम डेटा है। यह जो आंकड़ा है काफी ज्यादा हो सकता है। दरअसल चावल की एक फसल को उपजाने के लिए आपको 30 बार या उससे ज्यादा बार जो है कि सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। वहीं अगर गेहूं के संदर्भ में आप बात करें तो मात्र 5 से 6 सिंचाई में आपका जो गेहूं की फसल है तैयार हो। तो अगर समझें तो हमें पता चलेगा जो यहाँ पंजाब की जो एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशन है वह क्या है, गेहूं के लिए ज़्यादा सूटेबल है। लेकिन यहाँ पर हम प्रमोट किसको कर रहे हैं, लंबे समय से चावल। कुछ हम प्रमोट कर रहे हैं, कुछ यहाँ के किसानों की मजबूरियां हैं और कुछ राज्य की प्रारंभिक नीतियों की वजह से ऐसा हो पा रहा है।
पंजाब अधिक जल के साथ साथ क्या कर रहा है, जैसा कि हमने बताया अति उर्वरक का भी प्रयोग कर रहा है। यहाँ पर एक सौ चौरासी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर खाद डाला जाता है कि जो कि बहुत ज़्यादा है। वो दूसरा राज्य जो यहाँ पर जो अधिक उत्पादन करता है पश्चिम बंगाल है, लेकिन इसमें मात्र जो है कि 122 किलोग्राम डाला जाता है। हालांकि ये जो रेशियो है ये काफ़ी ज़्यादा है, यह जो है कि कई गुना है, कई गुना है। अगर हमें जो है कि मिट्टी की उत्पादकता को कम करना है, आ, मिट्टी की उत्पादकता को सॉरी बनाए रखना है और हमें यह प्रयास करना है कि मिट्टी की नेचुरल उत्पादकता बने रहे, तो हमें इसमें 10 टू लेकर 12 टाइम तक कमी करनी होगी, अर्थात 10 से लेकर 12 गुना इसमें कमी करना होगा। सोचिए इसी क्या है, इन्हीं सब चीज़ों की वजह से क्या है उत्पादन तो वहाँ पर बढ़ रहा है। खैर इस उत्पादन को जो है कि सरकार ने भी, अ, जो है कि समझा कि हमारे लिए काफ़ी चुनौती, हम इस तरह से अगर उत्पादन करते रहे तो हमारे लिए ठीक नहीं होगा। इसीलिए वर्ष 2009 में पंजाब में कानून लाया गया और कानून ये लाया गया कि जो चावल की कृषि है वह मानसून के समय ही की जाए, इसकी जो बुआई है वह 15 जून के नियर अबाउट की जाए, जब मानसून का प्रभाव यहाँ पर हो जाए। लेकिन यह जो है, यह जो कानून लाया गया इसका सख्ती से पालन जरूर किया गया, लेकिन इससे जो क-, अ, यहाँ के किसान थे वह असंतुष्ट थे, नाराज थे। अभी पंजाब में जो भू जल संकट है अभी भी बना हुआ है और वर्ष 2018 में जून माह में पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने खुद कहा था कि राज्य का नाम, जो राज्य के नाम का अर्थ है, भले ही 5 नदियों की भूमि हो, लेकिन हो सकता है अगले 15 वर्षों में इस कृषि प्रधान राज्य में पानी ही ना रहे, यह खुद मुख्यमंत्री बोल। तो समझ सकते हैं यहाँ पे जो ग्राउंड वाटर का रेशियो है वो कितना जो है कि तेजी से नीचे जा रहा है। एक आंकड़े पर थोड़ा सा विचार कीजिए, भारत ने 2014-15 में, अ, जो है कि लगभग सैंतीस दशमलव इतन जो है कि एक लाख टन क्या किया था, जो है कि चावल का निर्यात किया था। इस चावल के निर्यात में जो सबसे ज़्यादा महत्व था वह था बासमती के चावल का। अभी जो बासमती का चावल है, आपको पता है कि जो भी वैश्विक निर्यात होता है उसका 80% निर्यात कहाँ से होता है, सिर्फ पंजाब से होता है। और यह जो निर्यात है हर साल बढ़ रहा है, जैसा कि हमने ऊपर बताया जीआई टैग मिलने की वजह से। अब इस एक और आंकड़े पर थोड़ा सा विचार कीजिए, और आंकड़ा वो यह है कि जब हमने मात्र इतना चावल जो है कि निर्यात किया तो इससे पानी कितना निर्यात किया। कहेंगे पानी कैसे, तो दरअसल जब यह जो इतना चावल उत्पादन करने के लिए हमने जो पानी खर्च किया था वह किया था 10 ट्रिलियन लीटर पानी। समझिए 10 ट्रिलियन लीटर हमने पानी जो है कि क्या किया, उपयोग करके इतना चावल का उत्पादन किया।
अगर हम इस पानी का प्रति लीटर मूल्य भी अगर निकालें तो हमें पता चलेगा, अगर प्रति लीटर मूल्य हम मान लेते हैं 25 पैसा है, 25 पैसा प्रति लीटर पानी का भी अगर हम मूल्य लगाएँ तो यह जो पूरी कीमत होगी कितनी होगी, 2.5 ट्रिलियन डॉलर। जबकि हमने इतने चावल से क्या कमाया होगा इसका ना के बराबर हमने। लेकिन होता क्या है कि जब हम पैसे को देख रहे होते हैं तो जो सुविधा हमें प्रकृति दे रही है उसको हम नहीं देखते हैं और ये जो पानी मिला हुआ है इसके महत्व को हम नहीं समझते। कुल मिलाकर कि यह जो हम बार-बार चावल के उत्पादन को चाहे घरेलू उत्पादन के लिए या वैश्विक उत्पादन के लिए हम भले ही बढ़ावा दे रहे हों, लेकिन ये काफ़ी घातक है। पंजाब में 71% जो सिंचाई हो रही है वो ट्यूबवेल के जरिए होती है और जो किसानों को इसमें बिजली मिलती है वो मुफ्त में मिलती है और इसके वजह से राज्य सरकार पर क्या हो रहा है, दबाव बढ़। जैसे मौजूदा वित्त वर्ष में ही जो है कि इस पर सब्सिडी के रूप में 8,275 करोड़ रुपए राज्य सरकार खर्च कर रही है। अब इसकी वजह से क्या हो रहा है, एक तो पर्यावरणीय चुनौतियां उत्पन्न हो रही हैं, सामाजिक चुनौतियां उत्पन्न हो रही हैं। प्रश्न आएगा सामाजिक कैसे, तो हो क्या रहा है कि जो यहाँ पे कृषि की लागत बढ़ रही है, अर्थात किसान जो है कि बार-बार उत्पादन के लिए अति रसायनों का प्रयोग कर रहा है, इसके वजह से जो छोटे और जो मध्यम आकार के किसान हैं और जो बड़े किसान हैं उसमें असमानता बढ़ रही है। खैर एक अलग मुद्दा है, हमें पूरा समझना है कि यहाँ की जो क्लाइमेटिक कंडीशन के हिसाब से फिट है कि नहीं। तो हमें यह सोचना होगा कि क्या जिस तरह से हम यहाँ पे चावल का उत्पादन कर रहे हैं वो ठीक है। प्रश्न आएगा कि यहाँ के किसानों का नजरिया क्या है, तो यहाँ के किसानों का ऐसा कहना है कि ऐसा नहीं कि हम दूसरी फसल उपजाना नहीं चाहते, हम उपजाना चाहते हैं, लेकिन होता क्या है कि उससे हमें आर्थिक लाभ नहीं मिलता। किसानों ने कहा कि हमने गन्ने को उत्पादन करने का प्रयास किया, कपास का भी उन्होंने एग्जाम्पल दिया। तो वो कह रहे हैं कि गन्ने का जब हम उत्पादन करते हैं तो गन्ने का जो मूल्य है, जैसे हमने गन्ना काट कर दे दिया, उसका जो मूल्य है वो कई महीने बाद मिल पाता है। और वहीं जो फसल कपास की फसल है, इसके संदर्भ में उन्होंने कहा कि इस पर एक साल अगर हम इस पर निर्भर होते हैं और अगर इस पर कीड़े लग जाते हैं तो पूरी फसल क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। अब कुल मिलाकर यहाँ पर समझें तो पंजाब क्या कर रहा है, एकल कृषि की समस्या का सामना कर रहा है। प्रश्न आएगा एकल कृषि का, तो एकल कृषि से तात्पर्य कृषि भूमि खेत पर किसी जो कोई खेत है उस पर एक समय में एक ही प्रकार के फसल के उपजाने का विचार। अर्थात यहाँ पर अगर हम क्या करते हैं, केवल गेहूँ गेहूँ चावल का उत्पादन कर रहे हैं तो ये क्या है, एकल कृषि का एग्जाम्पल है। वर्ष 2018-19 में पंजाब का जो सकल कृषि क्षेत्र था वह इतना लाख हेक्टेयर था। इसमें से आप समझिए कि यह पूरा जो लग पैंतीस दशमलव दो जीरो जो है लाख हेक्टेयर, इसको समझ लीजिए पैंतीस समझ सकते हैं, आसान कर देते हैं इसको। जैसे मान लेते हैं टोटल जो है अत्थर जो है कि 78 लाख हेक्टेयर है, इसमें से 35 लाख हेक्टेयर क्या है गेहूं के लिए और 31 लाख हेक्टेयर किसके, धान के अंतर्गत आता है। अर्थात टोटल जो यहाँ का एग्रीकल्चर एरिया है उसके लगभग 84.6% पर क्या है, सिर्फ और सिर्फ दो फसलों की खेती हो रही है। और इसके वजह से क्या हो रहा है कि यह जो राज्य एकल कृषि की ओर बढ़ चुका है और एक्सट्रीमली आगे बढ़ चुका है। वहीं अगर इसके कंपेयर हम 1960 और 61 के समय से करें, जब हमने क्या किया था, हरित क्रांति को प्रारंभ ही किया था प्रायोगिक तौर पर, तब उस समय इन दो फसलों का जो रेशियो था वह 32% था, जो कि अब यहाँ पर कन्वर्ट हो चुका। तो समझिए कि आखिर हमने एक चुनौती का सामना करने के लिए दूसरी कितनी बड़ी चुनौती को उत्पन्न कर दिया है। पंजाब में अगर ग्राउंड वाटर कम होगा तो सिर्फ पंजाब का कम नहीं होगा बल्कि बगल के राज्यों का होगा। और ये सिर्फ पंजाब में नहीं हो रहा है, ये हरियाणा में हो रहा है, पश्चिम उत्तर प्रदेश में हो रहा है और उन सभी क्षेत्रों में हो रहा है जहां पर चावल का अति उत्पादन किया जा रहा है। इस एकल कृषि से क्या एक और समस्या हो रही है, इन समस्याओं के अलावा वह हो रहा है कि जो रोगों और कीटों की समस्या है वह बढ़ रही है। समझिए कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर दो फसलों का ही सिर्फ आप उत्पादन कर रहे हैं, एक फसल है एक फसल है, और इस पर अगर कीड़े लग जाते हैं, किसी प्रकार का अगर क्लाइमेटिक कंडीशन में परिवर्तन आ जाता है, तो दो फसलें क्या हो जाएंगी, समाप्त हो जाएंगी। अगर इसकी जगह 10-20 फसलें होती तो क्या होता है, जो निगेटिव इंपैक्ट पड़ने की संभावना कम हो जाती है। तो इसीलिए कहा जाता है कि हमें एकल कृषि से बचना चाहिए। क्योंकि जलवायु परिवर्तन हो रहा है और जलवायु परिवर्तन की वजह से रोगों और कीटों की संभावना बढ़ रही है, और साथ ही साथ कई प्रकार के, चाहे मानसून का जो है कि विच्छेदन हो, अर्थात मानसून का ब्रेक होना हो, या कई प्रकार की जो चुनौतियां हैं वो भी हो रही हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि कभी भी एकल कृषि को हमें प्रमोट नहीं करना चाहिए, लेकिन पंजाब में ऐसा हो चुका है। गेहूं और जो धान है यह नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम भी नहीं करते। नाइट्रोजन स्थिरीकरण का मतलब क्या है कि जो आपकी मिट्टी है, इस मिट्टी में नाइट्रोजन को बनाए रखना। तो आपको पता है कि जो दलहन फसलें होती हैं, जो गांठ वाले फसलें होती हैं, वह क्या करती हैं, मिट्टी में नाइट्रोजन के लेवल को मेंटेन करती हैं। यहाँ पर ये जो गेहूं और धान का उपजाया जाता है, इसलिए क्या होता है, नाइट्रोजन का स्तर तेजी से कम हो रहा है। और इस नाइट्रोजन के स्तर को पूरा करने के लिए हम क्या करेंगे, फर्टिलाइजर यूज करेंगे, केमिकल यूज करेंगे, और इसके वजह से इसकी जो प्रोडक्टिविटी है वो तो और खत्म होगी, और धीरे धीरे ये जो पोषक मिट्टी है कम होती जा रही है और इसकी वजह से बंजर मिट्टी के रूप में कन्वर्ट होती है। अति जो सिंचाई की वजह से यहाँ पर जो सैलिनिटी की प्रॉब्लम है वो भी बढ़ रही है। सैलिनिटी का मतलब है कि आपने देखा वो जब ज़्यादा आप क्या करते हैं, सिंचाई का प्रयोग करते हैं, तो मिट्टी, जो मिट्टी के ऊपर क्या होता है, आपका जो नमक की लेयर आ जाती है, और इस नमक की लेयर की वजह से क्या होता है कि जो मिट्टी है ये बिल्कुल जो है कि बंजर के रूप में कन्वर्ट हो जाती है। तो वर्तमान समय में जिस पंजाब जिस कृषि पद्धति को अपना रहा है उससे क्या हो रहा है, क्या जो यहाँ का कृषि पारिस्थितिकी है उस पर निगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। हालांकि अब यहाँ पर चावल के जो है कि पूसा 44 के उत्पादन को बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन इसके साथ भी एक समस्या है। समस्या ये है कि यह जो फसल है, ये इसका जो एज है वह लंबा होता है, लगभग 130 दिन होता है, और इसके वजह से जब इसको काट कर गेहूं का उत्पादन करना होता है तो इसके लिए कम समय मिलता है। अर्थात आपने एक फसल को, चावल को काटा, फिर गेहूं आपको बोना है तो उसके लिए लगभग 10 से 15 दिन का समय मिलता है। तो इसमें क्या होता है कि यह पूसा को इसलिए अपनाया गया था ताकि यहाँ पर हमारा पानी का जो आवश्यकता है वो कम हो, और यह 130 दिन में तैयार होती है और सरकार इसको बढ़ावा भी दे रही है। उसका मानना है कि लंबे समय तक एक ही फसल को जब उपजाया जाएगा और उत्पादकता अगर ठीक ठाक हो गई तो किसान क्या करेंगे, दो या तीन जो है कि चावल का प्रोडक्शन नहीं करें। लेकिन इसके साथ समस्या क्या है कि समस्या ये है कि जब यह इतना लंबे बाद ये फसल तैयार होती है तो अगली फसल के लिए समय कम मिलता है। अब कम मिलने की वजह से क्या करते हैं, जो धान को ऊपर से जब काट लिया जाता है तो उसके बचे हुए जो अवशेष हैं उसमें किसान क्या करते हैं, आग लगा देते हैं। और आपने सुना होगा पराली जलाने की समस्या। तो पराली जलाने की समस्या ऐसा नहीं किसान जानबूझ के क्रिएट करते हैं, उनके सामने मजबूरी है कि उन्हें दूसरा फसल का उत्पादन करना है, अगर फसल लेट करेंगे तो उत्पादन प्रभावित होगा, इसलिए क्या कर देते हैं, वो आग लगा देते हैं, और इसकी वजह से क्या होता है, वायु प्रदूषण की समस्या होती है। कुल मिलाकर पंजाब में जो धान की कृषि का समस्या है वह कोई एक चीज़ से जुड़ी नहीं है, उसकी कई डायमेंशंस हो सकते हैं जिसमें से कुछ पर हम लोगों ने विचार। समीक्षकों का मानना है कि इस समस्या के समाधान के लिए हमें कुछ कदम उठाने चाहिए। पहला ये है कि कम पानी वाले बीजों को और हमें प्रमोट करना चाहिए, इसको बढ़ावा देना। दूसरा यह है कि जो कृषि सब्सिडी दी जाती है इसमें थोड़ा कमी की जाए। अगर हम सब्सिडी दे भी रहे हैं तो और भी देते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कृषि पद्धतियों को, उन कृषि पद्धतियों को दिया जाना चाहिए जिससे पर्यावरण के अनुकूल जो है कि कृषि को बढ़ावा। जैसे उर्वरक के संदर्भ में देखें तो हमें क्या करना चाहिए, जो जैविक उर्वरक हैं उनका प्रयोग देना चाहिए। आपने सुना होगा कि कई प्रकार के ऐसे जो कि उर्वरक हैं जिसमें नीम के पेस्ट का यूज किया जाता है, तो हमें ऐसी कृषि पद्धतियों को बढ़ावा देना चाहिए, भले ही वो महंगी हों, उन पर सब्सिडी देनी पड़े, जो कि पर्यावरण के अनुकूल। इसके अलावा एक चीज़ और कहा गया है कि यहाँ पर जो गेहूं का उत्पादन होता है तो गेहूं के उत्पादन के लिए राज्य फिक्स जो है कि फिट है, तो इसके उत्पादन में हमें ज़्यादा कटौती नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर हम क्या करेंगे, 35 लाख हेक्टेयर से 30 लाख हेक्टेयर उत्पादन करेंगे तो इसका मतलब क्या है, 5 लाख हेक्टेयर हमारे पास बच जाएगी ज़मीन, और उस पर हम क्या करें, कपास, जो है कि मक्का, मूंगफली, दलहन, अन्य फसलों को बढ़ाओ। इससे क्या होगा कि जो फसल का विविधीकरण है वो बढ़ेगा।
दूसरा, जो चावल में जो गैर बासमती चावल है इसके अंतर्गत आता है पंजाब का बीस दशमलव सात छह लाख हेक्टेयर, तो इसको घटाकर क्या किया जाए, दस लाख हेक्टेयर तक सीमित कर दिया। क्योंकि ये जो गैर बासमती चावल का प्रोडक्शन है ये अन्य राज्यों में भी हो सकता है जहां पर वर्षा ज़्यादा होती है, और जो पंजाब की पहचान है वो बासमती चावल की वजह से है, तो ये जो गैर जो बासमती चावल का एरिया है इसको कम कर दिया जाए। अगर हम इन चीज़ों को अपना लेते हैं और साथ ही साथ हम उन पद्धतियों को अपनाते हैं जिससे पर्यावरण पर जो निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है उससे दूर होते हैं, तो आने वाले समय में हम यहाँ के गिरते हुए ग्राउंड वाटर को क्या करेंगे, समाधान। अब दिक्कत एक ये भी है कि यहाँ पर पंजाब में आपने सुना होगा जो किसानों की आत्महत्या की दर है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। कारण यह है कि यहाँ पर जो कृषि है वह महंगी होती जा रही है, और महंगी इस वजह से भी है कि अधिक उत्पादन करना है और अधिक एक्सपोर्ट करना है। तो हमें ये भी समझना होगा कि पंजाब को जो अपना कृषि पर निर्भरता है उसको भी कम करना होगा, और वहाँ पर जो इंडस्ट्री से जुड़े हुए क्षेत्र हैं, जो सर्विस सेक्टर से जुड़े हुए क्षेत्र हैं, उनको प्रमोट करना होगा, तभी हम किसानों की निर्भरता इस पर से कम कर सकते हैं। I hope आप पूरे टॉपिक को समझ पाए होंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.